नमस्कार दोस्तों, मैं स्मित मिश्रा स्वागत करता हूं एक बार फिर से आप सभी का mjt education में। साथियों, गृह मंत्री amit shah जी ने Port Blair का नाम बदल करके Sri Vijay Puram करने का फैसला लिया है। Port blair आपने नाम जरूर सुना होगा, andman and nikobar जो कि भारत की ही एक यूनियन टेरिटरी है, उसकी राजधानी है। तो इसका नाम क्यों बदला गया, इसके पीछे की कहानी क्या है, साथ ही साथ में andman and nikobar Bharat के लिए कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट है, किस किस प्रकार से भारत की मदद करता है और इसका गौरवशाली इतिहास क्या रहा है, आज की वीडियो में सब कुछ जानने वाले हैं। आज की वीडियो बहुत ज्यादा इंफॉर्मेटिव होने वाली है, तो वीडियो को एंड तक आप लोग देखिएगा। अगर पसंद आएगी तो लाइक और शेयर करना मत भूलना। चलिए शुरुआत करेंगे। आप देख पाओगे गृह मंत्री amit shah जी का ट्वीट आया है कि देश को गुलामी के सभी प्रतीकों से मुक्ति दिलाने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के संकल्प से प्रेरित होकर आज गृह मंत्रालय ने Port Blair का नाम बदलकर Sri Vijay Puram करने का फैसला लिया है। यानी Port Blair जो होगा अब इसका नाम Sri Vijay Puram किया जाएगा। Sri Vijay Puram नाम हमारे स्वाधीनता के संघर्ष और इनमें andman and nikobar के योगदान को दर्शाता है। इस द्वीप को हमारे देश की स्वाधीनता और इतिहास में अद्वितीय स्थान रहा है। चोल साम्राज्य में नौसेना अड्डे की भूमिका निभाने वाला ये द्वीप आज की देश सुरक्षा और विकास को गति देने के लिए तैयार है। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट ये island है। अभी आगे हम लोग समझेंगे किस प्रकार से भारत की सुरक्षा में ये मददगार साबित होता है। यह द्वीप नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी के द्वारा पहले तिरंगा फहराने से लेकर सेलुलर जेल में वीर सावरकर जी व अन्य स्वतंत्रता सेनानियों के द्वारा मां भारती की स्वाधीनता के लिए संघर्ष का ये स्थान भी रहा है। दोस्तों, काला पानी की जो सजा सुनाई जाती थी अंग्रेजों के टाइम पर, तो वो काला पानी की जो जेल हुआ करती थी वो यहीं पर हुआ करती थी, andman and nikobar island में ही। तो इन सब के बारे में आज की वीडियो में हम लोग चर्चा करने वाले हैं। सबसे पहले बात करते हैं ये Port Blair नाम कैसे पड़ा और क्यों Port Blair ही नाम दिया गया। तो Port Blair जो नाम पड़ा हुआ है ये एक्चुअली में आर्किबाल्ड ब्लेयर के नाम पर पड़ा है। आर्किबाल्ड ब्लेयर जो थे ये ब्रिटिश कॉलोनियल नेवल ऑफिसर थे और इन्हीं के नाम पर, कैप्टन आर्किबाल्ड ब्लेयर के नाम पर ही इस पोर्ट का नाम Port Blair रखा गया। ठीक है, मतलब ये एक प्रकार से कह सकते हो कि पूर्वी सेना कमान के ब्रिटिश नेवल ऑफिसर थे और इन्हीं के नाम पर इस, इस जगह का नाम Port Blair रखा गया था और वही andman nikobar की राजधानी बनी हुई थी। सत्तर साल हो गए साथियों हम लोग को आजाद हुए, लेकिन अभी तक नाम जो है वो ब्रिटिशर्स का ही लेकर के चल रहे थे। लेकिन जैसा कि पीएम मोदी ने अपने भाषणों में भी कहा था, पंद्रह अगस्त के भी भाषणों में कहा था कि ब्रिटिश कॉलोनियल माइंडसेट से हमें हटना होगा और एक भी हिस्सा अगर, एक भी छोटा सा छोटा हिस्सा अगर कॉलोनियल माइंडसेट वाला है तो उसको अपने दिमाग से हटाना होगा। इसी के तर्ज पर आपको, आपने देखा कि पिछले कुछ सालों में बहुत सारे नामों में परिवर्तन किए गए, बहुत सारी चीजों को बदला गया। जैसे इंडियन नेवी का इंसेन बदला गया, झंडा जो है वो बदला गया, उसमें छत्रपति शिवाजी का सिंबल लगाया गया। इसके अलावा आपने देखा कि अभी जो क्रिमिनल लॉज थे उनमें परिवर्तन किए गए, अब भारत न्याय संहिता वगैरह आ गया है आईपीसी की जगह। तो ये सब ऐसे बहुत सारे अमूलचूल परिवर्तन किए गए। राष्ट्रपति भवन में आपने देखा कि दो हॉल का नाम बदला गया। ऐसे ही राष्ट्रपति भवन के सामने जो गार्डन था, मुगल गार्डन का नाम रखा गया था, उसका नाम बदल करके अब अमृत उद्यान कर दिया गया। ऐसे बहुत सारे परिवर्तन आपको देखने को मिले। ये सब वो जो ब्रिटिश और राजपथ को देखो कर्तव्य पथ किया गया है ना, तो मतलब कि ये सब जो नाम थे उनका नाम परिवर्तित कर करके कॉलोनियल माइंडसेट जो है भारत में वो सब हटाने का प्रयास चल रहा है कि कोई भी एक भी परसेंट गुलामी का हम हम लोग के अंदर एक छाप ना रहे। तो इसी तर्ज पर अब इसका नाम बदला गया है। Andman nikobar है कहाँ पर? तो दोस्तों देखोगे अगर आप, ये है अपना प्यारा भारत, यहाँ पर अगर आप बे ऑफ बंगाल में आओगे, बंगाल की खाड़ी में आओगे, तो यहाँ पर ऐसे छोटे छोटे द्वीपों का समूह है। इसमें दो बड़े द्वीपों का समूह है, andman द्वीप समूह और nikobar द्वीप समूह। अब इन दोनों द्वीप समूहों को अगर टोटल मिला करके देखा जाए, कुल 800 से ज्यादा द्वीप यहाँ पर हैं, छोटे मोटे island हैं यहाँ पर। लेकिन इनमें से केवल 31 ही ऐसे island हैं जहाँ पर आबादी है, मतलब जहाँ पर लोग निवास करते हैं, चाहे वो कोई जनजातियां हो या कोई नागरिक कोई भी तरीके से रह रहा हो। बाकी के खाली पड़े हुए हैं। इसमें से कुछ ज्वालामुखी के वजह से भी बने हुए आइलैंड्स हैं। अभी इससे पहले दोस्तों कई बार द्वीपों का नाम भी बदला गया है, andman nikobar के भी छोटे मोटे जो बहुत सारे द्वीप हैं उनके नाम बदले गए हैं। पीएम मोदी जी दोस्तों दिसंबर 2018 में 28 दिसंबर को ये यात्रा किए थे andman और nikobar की। वहां पर Port Blair में स्थित सेलुलर जेल भी गए हुए थे। यहां पर इन्होंने विशाल जनसभा की थी। एक्चुअली में ये टाइम 28 दिसंबर 2018 का क्यों था, चुना गया था? क्योंकि ये वही समय था जब भारत की धरती पर 75 साल पहले पहली बार तिरंगा फहराया गया था और वो तिरंगा फहराया था नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी ने। Port Blair के मरीना पार्क में एक विशाल जनसभा इन्हीं के एवज में एक आयोजित की गई। पीएम मोदी ने लोगों से आग्रह भी किया कि लोग अपने अपने मोबाइल की फ्लैश लाइट ऑन करें नेताजी के सम्मान में, और लोगों ने ऐसा किया भी। ये आपके सामने यहाँ पर फुटेज दिख रही है। तो यहाँ पर नेताजी को सम्मानित करने के लिए गए। फिर ये गए सेलुलर जेल में। सेलुलर जेल में ही दोस्तों भारत के महान क्रांतिकारी वीर सावरकर जी को बंद किया गया था। इनको kala pani की सजा हुई थी। देखो पहले के टाइम पर ना जब अंग्रेजों का शासन चल रहा था तो अंग्रेज लोग क्या करते थे, जिसको बहुत गंभीर सजा देनी होती थी जिन स्वतंत्रता सेनानियों को, उनको kala pani की सजा देते थे। kala pani की सजा ऐसी होती थी कि उनको उठा करके ऐसे ही किसी island में ले जा करके जेल में बंद कर दिया जाता था, जहां पर कोई सुविधाएं नहीं, किसी भी प्रकार की कोई कनेक्टिविटी नहीं, मतलब बहुत कम ही लोगों को उम्मीद रहती थी कि वहां से जिंदा कोई वापस आएगा। बहुत सारे स्वतंत्रता सेनानी वहीं पर रह करके अपने जीवन की आहुति दे दिए। उन्हीं में से एक वीर सावरकर जी भी थे और इनको, हालांकि इनके नाम को लेकर आजकल बहुत ज्यादा कंट्रोवर्सी चलती है। फिलहाल ब्रिटिशर्स ने ऐसे 773 के आसपास में जो भारतीय स्वतंत्रता सेनानी थे इनको ऐसी जेलों में, kala pani की जेलों में बंद किया था, बंदी बना करके रखा हुआ था andman और nikobar में। अच्छा, फिर इसके बाद 28 दिसंबर को ही पीएम मोदी ने दोस्तों तीन द्वीपों का नाम बदलने का फैसला लिया। तीन द्वीप हैवलाक द्वीप, नील द्वीप और रास द्वीप थे। इन तीन द्वीपों का नाम बदला गया और इन तीन द्वीपों का नाम अब स्वराज द्वीप, शहीद द्वीप और नेताजी सुभाष चंद्र बोस द्वीप किया गया। ये दिसंबर 2018 की बात है। फिर आगे चल करके 2023 में फिर नाम बदले गए। 2023 में 21 और island के नाम बदले गए और ये 21 island जो हैं ये भारत के जो परमवीर चक्र विजेता हैं ना, उनके नाम पर रखे गए।
भारत में 21 परमवीर चक्र विजेताओं के नाम पर यहाँ पर द्वीपों के नाम रखे गए, क्योंकि 800 से ज्यादा द्वीप हैं, है ना। तीन द्वीप पहले नाम बदले थे, फिर इसकी 21 द्वीप और नाम बदले गए और ये नाम आपको यहाँ पर दिख जाएंगे, जैसे शैतान सिंह द्वीप, अल्बर्ट एक्का द्वीप, खेत्रपात द्वीप, मनोज पांडे द्वीप, योगेंद्र द्वीप, जादूनाथ द्वीप, होशियार द्वीप, वाना द्वीप, करम सिंह द्वीप। इसके अलावा आपको विक्रम बत्रा द्वीप भी यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, है ना, परमेश्वरन द्वीप, राणे द्वीप वगैरह। यहाँ पर टोटल 21 द्वीपों के नाम बदल करके किए गए। अब बात करते हैं कि andman nikobar द्वीप इतना स्ट्रेटेजिकली इंपॉर्टेंट क्यों है भारत के लिए और भारत इसको क्यों बहुत ज्यादा संजो कर रखना चाहता है। तो देखिए यहाँ पर 836 द्वीप टोटल हैं, केवल 31 पर आबादी है। ये दो मुख्य समूहों में बटा हुआ है। ऊपर वाला जो हिस्सा है ये उत्तरी andman द्वीप समूह है और द-, जो दक्षिण वाला हिस्सा है ये ग्रेट साउथ nikobar द्वीप है, यानी कि, यानी कि दक्षिण nikobar द्वीप समूह है। ये दोनों 150 किलोमीटर चौड़े चैनल द्वारा अलग किए जाते हैं। अगर क्वेश्चन पूछा जाता है तो आप बताना 10 डिग्री चैनल से अलग करता है। andman और nikobar अपना आपस में द्वीप समूह 10 डिग्री चैनल से अलग होते हैं। भारत का जो दक्षिणतम हिस्सा है ना वो यहीं पर nikobar, ग्रेट nikobar द्वीप समूह में ही है सबसे दक्षिणतम हिस्सा। कमेंट करके मुझे बताओ उसका क्या नाम है, ठीक है, सबसे दक्षिणतम बिंदु जो है भारत का। अच्छा, अब इसकी खूबियों की बात करते हैं। देखिए यहाँ पर स्ट्रेटेजिकली इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पर आपको मलेशिया और इंडोनेशिया के बीच में दिख जाएगा मलक्का स्ट्रेट। मलक्का स्ट्रेट दोस्तों आज के टाइम पर बहुत बड़ा एक ऐसा, अ, लाइन बना हुआ है, चैनल बना हुआ है जो व्यापार की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ से चाइना हो, फिलीपींस हो या बहुत सारे देश जो है अपना व्यापार इस रूट से करते हैं, मलक्का स्ट्रेट से। अब मलक्का स्ट्रेट से जब करते हैं व्यापार तो उसके बाद इधर हिंद महासागर में आकर के इधर की साइड में जाते हैं सब लोग। यहाँ पर andman और nikobar द्वीप होने की वजह से हम लोग यहाँ पर इसका फायदा उठा पाते हैं, बेनिफिट उठा पाते हैं, क्योंकि रूल के मुताबिक 200 किलोमीटर तक की समुद्री सीमा होती है हर एक देशों की, तो इससे हम लोग थोड़ा बहुत प्रॉफिट पा जाते हैं। एक तो यातायात का उसका चार्ज लेकर के, क्योंकि अगर आपके, अ, समुद्री लाइन से होकर गुजरता है तो फिर वो आपकी परमिशन लेगा और आपको टैक्स वगैरह भी देते हैं। दूसरी बात, बहुत सारे देश ऐसे ही करके तो पूरा अप-, अपना इकोनॉमी चला रहे हैं। इजिप्ट वगैरह हो गया, ऐसे यहाँ पर हो गया, अगर आप पनामा देखो, ऐसे बहुत सारे देश हैं जिनका, जिनकी कमाई ही इसी तरीके से होती है कि जहाज उनके आसपास से होकर गुजरती हैं और उसी से वो चार्ज या टैक्स वसूल करके जीते हैं। यहाँ से टैक्स हुआ। दूसरी बात ये कि बंगाल की खाड़ी में दोस्तों हम लोग का एक ऐसा लोकेशन है, स्ट्रेटेजिक लोकेशन, जिसकी वजह से भारत का ये क्षेत्र पूरा पूरा सुरक्षित रह पाता है। क्यों? क्योंकि इधर से चाइना की घुसपैठ नहीं हो पाती। अगर ये नहीं होता andman nikobar, तो जैसे चाइना ने the-, south China सी में अपना आतंक मचा रखा है, जिससे फिलीपींस हुआ, वियतनाम हुआ, जापान हुआ, यहाँ पर बहुत सारे देश परेशान रहते हैं अक्सर चाइना से।
ऐसे ही चाइना यहाँ पर भी परेशान करता भारत को, क्योंकि यहाँ से वो इस इस एरिया में बंगाल की खाड़ी में कहीं ना कहीं अपना आधिपत्य जमाने की कोशिश करता। तो ये समझ लो एक प्रकार से एक बाउंड्री हो गई, जैसे गांव के बाहर एक गेट लगा दो तो ये हो जाता है कि चलो फिर वहां से यहाँ तक का बीच का दूरी एक बफर जोन की तरह काम करता है और पूरा सुरक्षित रहता है। ऐसे ही यहाँ पर Andman निकोबार जो है ये इधर की दृष्टि से भारत को पूरा सुरक्षित रखने का काम करता है। कैसे? क्योंकि भारत ने यहाँ पर अपना पहला त्रिसेवा कमान बना दिया है। इंडिया में इकलौता अभी त्रिसेवा कमान है। अभी एक और बनाए जाने की बात की, की जा रही है। मैंने आपको डेली करंट अफेयर में बताया भी था कि मुंबई में एक दूसरा त्रिसेवा कमान बनाया जा रहा है, लेकिन इकलौता अभी के टाइम पर अभी कहाँ पर है? Andman और निकोबार में। ये एकमात्र त्रिसेवा सेना कमान है, थिएटर कमांड है। इसमें तीनों की तीनों सेनाओं का ये थिएटर कमांड होता है, ये काम करता है। तो यहाँ तीनों सेनाएं एक रूप में एक साथ काम करती हैं, जिससे भारत की रक्षा सुनिश्चित करती हैं। इसके बाद दक्षिण और दक्षिण पूर्व एशिया को जोड़ने वाले जो क्षेत्रीय संपर्क केंद्र हैं, इसके रूप में ये काम करता है। तो आर्थिक दृष्टि से ये इंपॉर्टेंट है। इसके बाद इसके अलावा पारिस्थितिकी अगर पर्यटन की बात करें तो इस इस जो द्वीप है इस पर प्राचीन समुद्र तट हैं, प्रवाल भित्तियां हैं, अद्वितीय वन जीवन है, जिसे देखने के लिए बहुत सारे पर्यटन आते हैं, पर्यटक आते हैं। इसके बाद स्वदेशी जनजातियों का यहाँ पर घर है, बहुत सारी स्थानीय जनजातियां पाई जाती हैं, जैसे सोमपेन जनजाति पाई जाती है। ये क्वेश्चन पूछा गया है, सोमपेन जनजाति कहाँ पाई जाती है, तो आप Andman निकोबार बताओगे। इसके अलावा हजारों वर्षों से क्योंकि वहां पर ये जनजातियां रह रही हैं, ऐसी बहुत सारी जनजातियां यहाँ पर पाई जाती हैं। प्राकृतिक विशेषताएं भी हैं, क्योंकि ये यहाँ पर बहुत सारे द्वीप हैं जो ज्वालामुखी की उद्गार से बने हुए हैं। इसके अलावा बलुआ पत्थर के यहाँ चूना पत्थर, सेल, इन सब से बने हुए भी द्वीप हैं। कुछ द्वीपों को सक्रिय ज्वालामुखी भी हैं, जैसे आप बैरन द्वीप का नाम सुने होंगे। बैरन जो है, बैरन ज्वालामुखी जो है ये इकलौता भारत का ऐसा सक्रिय ज्वालामुखी है जो कि कहाँ पर है, Andman निकोबार में ही है। तो आप ये सभी इंपॉर्टेंस देख रहे हैं Andman निकोबार का, इसकी वजह से Andman निकोबार भारत के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो इसी के तर्ज पर अभी गृह मंत्री जी के द्वारा ब्रिटिश कॉलोनियल माइंडसेट को हटाने के लिए एक और कदम उठाया गया है। अब Port Blair का नाम होगा Sri Vijay Puram. क्लियर है ना? अब वीडियो एंड करने से पहले आपसे एक क्वेश्चन पूछना चाहूंगा। Andman निकोबार जैसा कि आप जानते हो एक यूनियन टेरिटरी है, तो आप कमेंट करके बताइए यहाँ के लेफ्टिनेंट गवर्नर वर्तमान में कौन है Andman निकोबार के। इसके अलावा अगर आप आरआरबी एनटीपीसी की तैयारी कर रहे हो तो फॉर्म भरना स्टार्ट हो चुका है साथियों। आप अर्जुन बैच ज्वाइन करके इसकी तैयारी शुरू कर सकते हो। देखो अर्जुन बैच जो है इसमें आपको बिल्कुल बेसिक से पढ़ाया जाएगा हर एक सब्जेक्ट, चाहे साइंस हो, करंट अफेयर हो, मैथमेटिक्स, रीजनिंग, राज्य व्यवस्था, इकोनॉमी, स्टैटिक जीके, भूगोल, इतिहास, सब पढ़ाया जा रहा है। आप क्लासेस इसमें ले सकते हो। डेली तीन क्लासेस चल रही हैं, ग्यारह बजे, एक बजे और शाम को छह बजे। तो आप तीन क्लासेस के माध्यम से अपनी तैयारी अपनी कंटिन्यू कर सकते हो। अभी के लिए ये बैच मात्र तीन सौ निन्यानवे में कर दिया गया है क्योंकि फॉर्म भरना स्टार्ट हो चुका है। तो आप जाइएगा mjt ऐप पर और MJT fifty coupon code use करना, जिसके बाद आपको 50% का डिस्काउंट मिलेगा और ये बैच मात्र तीन सौ निन्यानवे में आप ज्वाइन कर सकते हो। तो जाइए अभी ज्वाइन कीजिए। MJT app Google Play Store पर आपको मिल जाएगा या फिर लिंक इसका डिस्क्रिप्शन में भी आपको मिल जाएगा। थैंक यू सो मच यहाँ तक वीडियो देखने के लिए। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।